को ओके गाइस तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारी जो RGB है RGB जलने के बाद जो आपकी लुक है वो कुछ इस तरीके से आती है। इसमें कोई डेडिकेटेड बटन नहीं दिया गया है RGB चेंज करने के लिए, जो कि एक मुझे थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट लगा। बट जिस प्राइस रेंज में एक्चुअल में ये आता है, उसमें यूजुअली आपको buttons और चेंज करने का ऑप्शन जो है वो नहीं मिलता। इसमें लाइक पल्सेटिंग मोड है, अपने आप ऑटोमेटिकली जो कलर्स है वो चेंज हो रहे हैं और आपको light जो है वो यहाँ पे इधर इधर, यहाँ buttons पे इवन यहाँ आगे की तरफ साइड पे हो गया एंड यहाँ पे पीछे की तरफ जो है वो यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर मैं यहाँ पे mouse के फिट एंड फील की बात करूँ तो mouse अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ह्यूमंगस mouse जो है वो यहाँ पे मिल रहा है एंड मेरे हाथ के हिसाब से आप इस mouse का साइज़ देख सकते हैं। mouse इतना ज़्यादा हल्का नहीं है कि मैं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा हल्का है, अगर इतना ज़्यादा भारी भी नहीं है कि यार मैं बोलूँगा कि आपको कोई प्रॉब्लम जो है वो आने वाली है कोई भी गेम प्ले करते हुए या कोई भी काम करते हुए, मतलब it's decent. और हाथ की जो फील है, जो फिट और फिनिश आ रहा है वो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है।